यह कोई न जानता था कि लैला कौन है, कहां है, कहां से आई है और क्या करती है। एक दिन लोगों ने एक अनुपम सुन्दरी को तेहरान की चौक में अपने डफ पर हाफिच की एक गजल जूम जूम कर गाते सुना, रसीद मुझरा की अया में गमना ख्वाहद मान, चुना न मान, चुनी नीजहमना ख्वाहद मान, और सारा तेहरान उस पर फिदा हो गया। यही लैला थी, लैला के रूप लालित्य की कलपना कर नी हो, तो उशा की प्रफुल लालिमा की कलपना कीजिए, जब नीज़ गगन, स्वर्ल प्रकाश से संझित हो जाता है, बहार की कलपना कीजिए, जब बाग में रम-रम के फूल खिलते हैं और बुल-बुली गाती हैं जिस वक्त लेला मस्थ होकर गाती थी, उसके मुख पर एक स्वर्गिया आभा जलिकने लगती थी। ये विलासिता कब तक, एश्वर या भोग कब तक। वो प्रजा की सोई हुई अभिलाशाओं को जगाती, उनकी रितत्रियों को अपने स्वर से कम्पित कर देती। वहु नमर वीरों की कीरती सुनाती जो दीनों की पुकार सुनकर विकल हो जाते थे, उन विदुशियों की महिमा गाती जो कुल मर्यादा पर मर मिटी थी। उसकी अनुरक ध्वनी सुनकर लोग दिलों को थाम लेते थे, तरप जाते थे। उसके लिए प्रेम कताक्ष, एक ब्येद्भरी मुस्कान, एक रसी ये अदा पर क्या न हो जाता कंचन की परवत खड़े हो जाते, एश्वर्या उपासना करता, रियासते पैर की धूल चाटती, कवी कट जाते, विद्वान घुटने टेकते। लेकिन लेला किसी की और आँख उठा कर भी न देखती थी, वह एक व्रिक्ष की च्छाह में रहती विक्षा मान कर खाती और अपनी हृदेवीना के राग लापती थी, वो कवी की सूक्ती की भाती केवल आनंद और प्रकाश की वस्तू थी, भोग की नहीं। वो रिशियों के आशिरवाद की प्रतिमा थी, कल्यार में दूबी हुई, शांती में रंगी हुई, कोई उसे स्पर्ष न कर सकता था, उसे मो न ले सकता था। वही जमीन पर बैठ गया और सिर जुकाए रोता रहा, तब वह उठा और लेला के पास जाकर उसके कदमों पर सिर रख दिया, लोग अदब से इधर उधर हट गये, लेला ने पूछा तुम कौन हो, नादिर, तुम्हारा गुलाम, लेला, मुझ से क्या चाहते हो, नादिर गला थर्राने लगा, मानू वीना का कोई तार तूट गया हो, उसने नादिर की और करून नेत्रों से देख कर कहा तुम यहां मत बैठो, कई आदमेयों ने कहा लेला, हमारे हुजूर शेहजादा नादिर है, लेला बेपरवाही से बोली बड़ी खुशी की बात है, लेकिन यहां शेहजादों का क्या काम, उनके लिए महल है, महफिले है और शराब की दौर है। मैं उनके लिए गाती हूँ, जिनके दिल में दर्द है, उनके लिए नहीं जिनके दिल में शौक है। शेहजादा ना उनमत भाव से कहा लेला, तुम्हारी एक तान पर अपना सब सकता हूँ. मैं शौक का गुलाम था, लेकिन तुमने दर्द का मजा चखा दिया। लैला फिर गाने लगी, लेकिन आवाज काबु में न थी, मानो वह उसका गला ही न था। लैला ने दफकंदे पर रख लिया और अपने देरे की ओर चली। शुता अपने अपने घर चले। क लैला ने पूछा तुम कौन हो। नादिर ने कहा तुम्हारा गुलाम नादिर, लैला तुम्हें मालूम नहीं कि मैं अपने अमन के गोशे में किसी को नहीं आने देती। नादिर, ये तो देठी रहा हूं। लैला फिर क्यूं बैठे हो। नादिर उमीद दामन पकरे बाज उसे बाचरे की रोटियों में अभूत पूर्व स्वाद मिला। वो सोच रहा था कि विश्व के इस विशाल भवन में कितना आनंद है। उसे अपनी आत्मा में विकास का अनुभव हो रहा था। जब वह खा चुका तब लैला ने कहा अब जाओ। आधी रात से जादा गुजर गई। नादिर ने आँखों में आशु भर कर कहा नहीं लैला अब मेरा आसन भी यही जमेगा। नादिर दिन भर लैला के नगमे सुनता गलियों में सरकों पर जहां वह जाती उसके पीछे पीछे घूमता रहा था। रात को उसी पेर के नीचे जाकर पड़ा रहत लेकिन नादिर उनकी ओर देखता भी न था लेकिन लैला के संगीत में जब वह खशुधा न थी। वह तूटे हुए तारो का राग था जिसमें न वह लोच्थ न वह जादू न वह असर। वह अब भी गाती थीर सुनने वाले अब भी आते थे। लेकिन अब वह अपना द सच कहना, तुम्हें अब भी मेरे गाने में पहले ही का समझा आता है। नादिर बोला पहले से कहीं ज्यादा। लेला लेकिन और लोग तो अब पनसद नहीं करते। नादिर हा मुझे इसका ताज जुब है। लेला ताज जुब की बात नहीं। पहले मेरा दिल खुला उसमें सब के लिए जगह थी। वो सब को खुश कर सकता था। उसमें से जो आवाज निकलती थी वो सब के दिलों में पहुँचती थी। अब तुमने उसका दरवाजा बंद कर दिया। अब वहां तुम्हारे सिवा और किसी के काम का नहीं रहा। चलो मैं तुम्हारे आनंदोचव हो रहा था। आज शहजादा नादेर लेला को ब्याह कर लाया था। बहुत दिनों के बाद उसके दिल की मुराद पुरी हुई थी सारा तहरा टेहरान शहजादे पर जान देता था। और उसकी खुशी में शरीक था। बाद्शा ने तो अपनी तरफ से मुना वान समय का मूर एकना किसी को गवारा न था। रईसों ने महफिले सजाई, चिराग, चलो बाजे बजवाए गरीबों ने अपनी डफलिया संभाली और सरकों पर घूम घूम कर उचलते कूदते। फिरे, संध्या के समय शहर के सारे अमीर और रईस शहजादे को बधाई से च अलकुल सादे कपड़े पहने थी। अबूशनों का कही नाम न था। एक महिला ने कहा आपका सोहाग सदा सलामत रहे। हजारों कंथों से ध्वनी निकली आमीन। चार कई साल गुजर गए। नादिर अब बाद्शा था। और लैला, उसकी मलका, इरान का शासन इतने अंकित करती रहती थी। नादिर राजसता का वकील था, लैला प्रजा सत्ता की लेकिन व्यावारिक रूप से उनमें कोई भ्येदन पड़ता था। कभी ये दब जाता, कभी वह हट जाती। उनका दामपत्य जीवन आरदश था। नादिर लैला का रुक देखता था, लैल अब उतना तकलुफ था। नादिर का लैला पर एक आधि पित्य था, जो साधारन बात न थी। जहां बादशाहों की महलसरा में बेगमों के मुहले बस्ते थे, दरजनों और कैडियों से उनकी गन्ना होती थी वहां लैला अकेली थी। उन महलों में अब शिफखाने, मदर से और पुस्तका लै थे। जहां महलसरों का वार्शिक व्याई करोडों तक पहुंचता था, यहां अब हजारों से आगे न बदता था। शेश रुपे प्रजाहित के कामों में खर्च कर दिये जाते थे। ये सारी कतर व्योत लैला ने की थी। बादशा नादिर था, पर रक्तियार लैला के हाथों में था, जब कुंच था, किन्तु प्रजा संतोष्ट न थी उसका असंतोष दिन दिन बगता जाता था। प्राज सत्तावादियों को भाय था, कि अगर यही हाल रहा तो बादशाहत के मिद जाने में संदेह नहीं। जमशेद का लगाया हुआ व वे कहते अगर इरान इस चाल से तरक्की के रास्ते पर चलेगा तो इससे पहले कि वह मंजले मक्सूत पर पहुँचे, कयामत आ जाएगी। दुनिया हवाए जहाज पर बैठी उड़ी जा रही है। और हम अभी थेलों पर बैठते भी डरते हैं कि कहीं इसकी हरकत से दुनि लेला की जानी दुश्मन। फाइव राज्य में तो ये अशांती फैली हुई थी, विद्रोह की आग दिलों में सुलग रही थिया। और राजभवन में प्रेम का शांति में राज्य था, बादशा और मलका दोनों प्रजा संतोश की कल्पना में मगन थे। रात का समय था, नादिर और लेला आरामगाह में बैठे हुए, शत्रंच की बाजी ख्याल रहे थे। कमरे में कोई सजावत न थी, केवल एक जाजम विछी हुई थी। नादिर ने लेला का हाथ पकड़ कर कहा बस अब ये जाती नहीं, ओ तुम्हारी चाल हो चुनकी। ये देखो, तुम् तुम्हारे हाथ हारने में जो मजा है, वह जीतने में नहीं। लेला अच्छा, तो गोया आप दिल खुश कर रहे है। शाह बचाए, नहीं दूसरी चाल में मात होती। नादिर अर्दब देकर अच्छा आप संभल जाना, तुमने मेरे बादशा की तवहीन की है। एक बार मेरा फरजी उठा तो तुम्हारे प्यादों का सफाया कर देगा। लेला बसंत की भी खबर है, आपको दो बार छोड़ दिया, आपकी हर गिज न छोड़ूंगी। नादिर अब तक मेरे पास दिल राम भोड़ा है, बादशा को कोई गम नहीं लेला, अच्छा ये शाह। किसे इस फर्मान पर दस्तखत कर दीजिये जैसा आपने वाद किया था। ये कहकर लेला ने फर्मान निकाला जिसे उसने खुद अपने मोती किसे अक्षरों से लिखा था। इसमें अन्न का आयात कर घटा कर आधा कर दिया गया था। लेला प्रजा को भूली न थी, वो हब कि बाजी न थी, केवल विनोध था। नादिर ने मुस्कारते हुए फर्मान पर हस्ताक्षर कर दे कलम के एक एक चिन से प्रजा की पांच करोर वार्शिक दर से मुक्ती हो गई। लेला का मुख गर्व से आरक्त हो गया, जो काम बरसों के आंदोलन से न हो सकता था, वो प् प्रजावादियों को कितना आनंद होगा। लोग मेरा यश गाएगे और मुझे आशिवार्द देगे। नादिर प्रेम मुगध होकर उसकी चंद्रमुक की ओर देख रहा था, मानो उसका वश होता तो सौधन्य की इस प्रतिमा को हृदय में विठा लेता। चिक सहसा बगता जाता था और ऐसी आशन का होती थी कि क्रोधुनमत जन्ता द्वारों को तोड़ कर भीतर घूस आएगी। फिर ऐसा मालूम हुआ कि कुछ लोग सीधिया लगा कर दीवार पर चद रहे है। लैला लजजा और गलानी से सिर जुकाया खड़ी थी उसके मुख से एक श चुकी थी। नादिर भी मौन खड़ा था लेकिन लजजा से नहीं, क्रोध से उसका मुख तमत्मा उठा था, आखों से चिरगारिया निकल रही थी बार बार ओर चबाता और तलवार के कबजे पर हाथ रखतर रह जाता था वह बार बार लैला की और संतप्त नेत्रों से द देखता था। जरा इशारे की देर थी। उसका हुक्म पाते ही उसकी सेना इस विद्रोही दल को यो भगा देगी जैसे आंधी। परतों को उड़ा देती है पर लैला से आखी न मिलती थी। आखिर वह धीर होकर बोला लैला, मैं राज सेना को बुलाना चाहता हूं क्या कह लैला ने दीनतापूर्ण नेत्रों से देखकर कहा जरा ठाहर जाये पहले इन लोगों से पूछिये की चाहते क्या है। आदेश पाते ही नादिर चट पर चट गया, लैला भी उस पीछे-पीछे उपर आ पहुँची। दोनों अब जनता की सम्मुक आकर खड़े हो गए। मशलों के प्रकाश में लोगों न इन दोनों को छट पर खड़े देखा मानौ आकाश से देवता उतर आये हो, सहस्त्रों से ध्वनी निकली वह खड़ी है लैला वह खड़ी। ये वह जनता थी जो लैला के मधूर संगीत पर मस्थ हो जाया करती थी। नादिर ने उच्चस वर से विद्रोहियों को संबोधित किया एरान की बदनसीब रियाया। तुमने शाही महल को क्यो घेर रखा है? क्यो बगावत का जंदा खड़ा किया है? क्या तुमको मेरा और अपने खुदा का बिलकुल खौफ किया? है, क्या तुम नहीं जानते कि मैं अपनी आँखों के एक इशारे से तुम्हारी हस्ती खाक में मिला सकता हूँ. मैं तुम्हें हुक्म देता हूँ की एक लमहे के अंदर यहां से चलो जाओ वरना कलामे पाक की कसम, मैं तुम्हारे खुन की नदी बहादूंगा. एक आदमी ने, जो विद्रोहियों का नेता मालूम होता था, साम से लैला तुम्हारी मलका हुई है, उसने तुम्हारे साथ किंती रियायते की है. क्या उन्हें तुम बिल्कुल भूल गए? जालिमो वह मलका है, पर वही खना खाती है जो तूम कुत्तों को खिला देते हो, वही कपड़े पहनती है, जो तुम फकीरों को दे देते हो. आकर म कदमों की खाक माथे पर लगानी चाहिए, आखों का सुर्मा बनाना चाहिए. इरान के तक्त पर कभी ऐसी गरीबों पर जान देने वाली उनके दर्द में शरीक होने वाली गरीबों पर अपने को निसार करने वाली मलकाने कदम नहीं रखे और उसकी शान में तुम ऐसी बे द्रोहियों ने एक स्वर से चिला कर कहा लैला हमारी दुश्मन है, हम उसे अपनी मलका की सुरत में नहीं देख सकते। नादिर ने जोर से चिला कर कहा जालिमों, जरा खामोश हो जाओं, ये देखो वह फर्मान है जिस पर लैला ने अभी अभी मुझ से जबर्दस्तीर दस जाना चाहिए था, हम एक कोड़ी नहीं दे सकते, लैला, लैला हम उसे अपनी मलका की सुरत में नहीं देख सकते। अब बाद्शा क्रोद से कापन ने लगा, लैला ने सजल नेत्र होकर कहा अगर रियाया की यही मर्जी है कि मैं फिर डफ बजा बजा कर गाती फिरूं तो म तहरान की गलिया खून से लाल हो जाएगी। मैं इन बदमाशों को इनकी शरारत का मजा चखाता हूं। नादिर ने मीनार पर चक खत्रे का घंटा बजाया। सारे तहरान में उसकी आवाज गूंज उठी, शाही फौज का एक आदमी नजर ना आया। नादिर ने दोबारा केवल एक शीन प्रतीध्वनी ने दिया मानो किसी मरने वाले की अतन्म प्रार्थना के शब्धों। नादिर ने माथा पीत लिया। समझ गया कि बुरे दिन आ गए। अब भी लेला को जनता के दुराग्रव पर बलिदान करके वह अपनी राजसत्ता की रक्षा कर सकता था पर लेला उसे प्रानों से प्रिय थी उसने छट पर आकर लेला का हाथ पकलिया और उसे ले हुए सदर फाटक से निकला विद्रोहियों ने एक विजय ध्वनी का साथ उनका स्वागत किया पर सब किसी गुप प्ररेना के वश्रास्ते से हट गए। दोनों चुपचाक टहर प्रानियों के लिए कोई आश्रे ना था। नादिर की कमर में तलवार थी, लेला के हाथ में दफ था उनके विशाल एश्वर्य का विलुप चिनह था। चवन पूरा साल गुजर गया। लेला और नादिर देश विदेश की खाक छानते फिरते थे। चमरकंद और बुखा आवभगत होने लगती। लेकिन ये दोनों यात्री कहीं एक दिन से अधिक न ठहरते थे। न किसी से कुछ मागनते न किसी के द्वार पर जाते। केवल रुखा सुखा भोजन कर लेते और कभी किसी व्रेक्ष के नीचे कभी परवत की गुफा में और कभी सरक के किनारे र वही बुराई की कमर बांधता है। यहां किसी से दिल न लगाना चाहिए। उसके पास बड़े बड़े रईसों के निमंत्रन आते उन्हें एक दिन अपना महमान बनाने के लिए हजारों मिन्नती करते। पर लेला किसी की न सुनती। नादिर को अब तक कभी कभी बादशा की सनक सवार हो जाती थी। वह चाहता था कि गुप्त रूप से शक्ती संग्रल करके तेहरान पर चर जाओं और बाग्यों को परास्त करके अखन राज्य करूं। पर लेला की उदासींता देखकर उसे किसी से मिलने जुलने का साहस न होता था। लेला उसकी प्रानेश्वर थी वहूसी के इशारों पर चलता था। उधर इरान में भी अराजक्ता फैली हुई थी। जनसक्ता सितंग आकर रैसों ने भी फौज जमा कर ली थी और दोनों दलों में आये दिन संग्राम होता रहता था। पूरा साल गूजर गया और खेत नर जुते देश में वीशन अ काल पड़ा हुआ था, व्यापार शितिल था, खजाना खाली। दिन दिन जनता की शक्ती घटी जाती थी और रैसों को जोर बगता जाता था। आखिर यहां तक नौबत पहुची की जनता ने हथियार डाल दिये और रैसों ने राजभवन पर अपना आधिकार जमालिया। प्रजा के नेताओं को फांसी दे दी गई, कितने ही कैद कर दिये गए और जनसत्ता का अंत हो गया। शक्तिवादियों को अब नादिर की याद आई। ये बात अनुभव से सिधह हो गई थी कि देश में प्रजातंत स्थापित करने की क्षमता का अभाव है। आसन पर बैठकर भी रईसों ही के हाथ में कटपुतली बने रहेगे और रईसों को प्रजा पर मनमाने अत्याचार करने का अफसर मिलेगा। अतव आपस में लोगों ने सलाह की और प्रतिनेदी नादिर को मना लाने के लिए रवाना हुए। एज संध्या का समय था। लैल उल्नसित नेत्रों से प्रकृती की यह शोभा देख रही थी। नादिर मलिन और चिंतिक भाव से लेटा हुआ सामने की सुदूर प्रांत की और त्रिशित नेत्रों से देख रहा था। मानो इस जीवन से तंग आ गया है। सहसा बहुत दूर गर्द उल्ती हुई दिखाई वाहुत सुकता से बोला लैला, ये तो इरान के आदमी, कलामे पाक की कसम, ये इरान के आदमी है। इनके लिबास से साफ जाहिये हो रहा है। लैला पहले मैं वियून यात्रियों की ओर देखा और सचेत होकर बोली अपनी तलवार संभाल लो, शायद उसकी जरुरत पड़ अदब से नादिर को सलाम किया। नादिर बहुत जबत करने पर भी अपने मनोवेग को न रोख सका, दोड़कर उनके गले लिप्ट गया। वहाँ बादशा न था, इरान का एक मुसाफिर था। बादशेहत मिट गई थी, पर इरानियत रोम रोम में भरी हुई थरी। वे तीनों आदमी इस समय इरान के विधाता थे, इन्हें वह खूब पहचानता था, उनकी स्वामिभक्ती की वह कई बार परीक्षा ले चुका था, उन्हें लाकर अपने बोरिये पर बैठाना चाहा, लेकिन में जमिन पर ही बैठे। उनकी द्रिष्टी से वह बोरिया उस समय सिंधासन था, जिस पर अपने स्वामी के सम्मोखवे कदम न रख सकते थे। बाते होने लगी, इरान की दशा अत्यंत शोचनिय थी, लूटमार का बजार गर्म था, न कोई व्यवस्था थी न व्यवस्था पक थे। अगर यही दशा रही तो शायक बहुत जल्द उसकी ग रक्भाव से कहा एक बार इजजतली, क्या आपकी जान लेने की सोची है? मैं बड़े आराम से हूँ, आप मुझे दिख न करें, सरदारों ने आगरह करना शुरू किया हम हुजूर का दामन न छोड़ेगे, यहां अपनी गर्दनों पर छुरी फेर कर हुजूर के कदमों प अगर आप मुझे इस इरादे से इरान का बादशा बनाना चाहते हैं, तो माफ कीजिए. मैंने इस सफर में रियाया की हालत का गौर से मुलाजा किया है और इस नतीजे पर पहुचा हूं कि सभी मुलकों में उनकी हालत खराब है. वे रहम के कबिल है इरान में मुझे कभी कैसे मौके ने मिले थे. मैं रियाया को अपने दरवारियों की आखों से देखता था. मुझसे आप लोग यह उमीद न रखे कि रियाया को लूटकर आपकी जेबे भरुगा. यहाँ जाब अपनी गर्दन पर नहीं ने सकता. मैं इनसाफ का मीजान बराबर रखूंगा और इसी शर्ट पर इरान चल सकता हूं. लैला ने मुस्कराते कहा तुम रियाया का कसूर माफ कर सकते हो क्योंकि उसकी तुन से कोई दुश्मनी न थी. उसके दांग तो मुझे पर थे. मैं उसे कैसे माफ कर सकती हूं. नादिर ने गंबीर भाव से कहा लैला मुझ यकीन नहीं आता कि तुम्हारे मूर से ऐसी बाते सुन रहा हूं. लोगों ने समझा अभी उन्हें भरकाने की जरूरत ही क्या है. इरान में चल कर देखा जाएगा. दो चार मुकबिरों से रियाया के नाम पर ऐसे उपद्रफ खड़े करा देंगे कि इनके सारे ख्याल पलच जाएगे. एक सरदार ने अर्स की माजला, हुजूर ये क्या फर्माते है? क्या हम इतने नादान है कि हुजूर को इनसाफ के रास्ते से हटाना चाहेगे? इनसाफ ही बादशाह का जोहर है और हमारी दिली आरजू है कि आपका इनसाफ ही नौशवा को भी शर्मिदा कर दे. हमारी मालूम हुआ कि सारी प्रकृती संगीत मैं हो गई है. परवत और व्रिक्ष, तारे और चौणद वायू और जल सभी एक स्वर से गाने लगे. चौधनी की निर्मल छटा में वायू के नीरफ प्रहार में संगीत की तरंगे उठने लगी. लैला अपना डफ बजा बजा कर ग पर उपद्रव मचाया था और लैला के निर्वासन पर आग्रह किया था. लैला के विचारों में क्रांती हो रही थी जन्म से ही उसने जनता के साथ सहनुभूती करना सीखा था. वह राज कर्मचारिये को प्रजा पर अत्याचार करते देखती थी और उसका कोमल हृदय तरक उड़ता था. तब धन एश्वर्या और विलास से उसे घ्रिना होने लगती थी, जिसके कारण प्रजा को इतने कश्ट भूबने पड़ते हैं. वह अपने में किसी एशी शक्ती का आहवाहन करना चाहती थी कि जो आत्तायों के हृदय में दया और प्रजा के हृदय में अभ कर रोई थी लेकिन जब एक दिन ऐसा आया कि उसके स्वर्ण स्वपन आंशिक रीटी से पूरे होने लगे तब उसे एक नया और कठोर अनुभव हुआ. उसने देखा प्रजा इतनी सहंशिल इतनी दीन और दुरबल नहीं है, जितना वह समझती थी इसकी अपेक्षा उसमे पदारपन किया, सारा नगर उनका अभिवादन करने के लिए निकल पड़ा शहर पर आतंग छाया हुआ था. चारो और करुन रुदन की ध्वनी सुनाई देती थी. अमीरों के महले में श्री लोडती फिर्ती थी गरीबों के महले उजड़े हुए थे, उन्हें देखकर कले पड़ा जाता था. नादिर रो पड़ा, लेकिन लेला के होटों पर निष्ठुर निर्दय हास्य छटा दिखा रहा था. नादिर के सामने अब एक विकेट समया थी. वो नित्य देखता कि मैं जो करना चाहता हूं वह नहीं हुता और जो नहीं करना चाहता वह हुता है और पर कुछ कहना सकता था. लेला उसके हर एक काम में हस्तक्षित करती रहती थी. वो जनता के उपकार और उद्धार के लिए विधान करता. लेला उसमें कोई न कोई विधन अवश्य डाल देती और उसे चुप रह जाने की सिवा और कुछ नसुचता लेला के लिए उसने एक प्रेम में रत रहना ही उसकी परमधिलाशा थी. इस लेला के लिए वहब क्या कुछ न कर सकता था. प्रजा की और सामराज्य की उसके सामने क्या हस्ती थी. इसी भाती तीन साल बीट गए प्रजा की दशा दिन दिन बिगरती ही गई. नौ एक दिन नादिर शिक खेलने गया और साथियों से अलग होकर जंगल में भटकता फिरा यहां तक की रात हो गई और साथियों का पता न चला. घर लोटने का भी रास्ता न जानता था. आखिर खुदा का नाम लेकर वह एक तरफ चला कि कहीं तो कोई गाव या बस्ती का नाम निशान मिलेगा. वहां रात भर पर रहूंगा सबिरे लोट जाओंगा. चलते चलते जंगल के दूसरे सिरे पर उसे एक गाव नजर आया. जिसमें मुश्किल से तीन चार घर हो गया, एक मस्जद अलबत्ता बनी हुई थी. मस्जद में एक दीपक्तिम्टिमा रहा था पर किसी आदमी या आदमजात का नि पर लेट गया, दिन भर तक सोता रहा. पर किसी की आहट पाकर चौका तो क्या देखता है कि एक बुधा आदमी बैठा नमाज पर रहा है? उसे यह खबर नाथी की रात गुजर गई और यह फजद की नमाज है. वह पड़ा पड़ा देखता रहा. पृदह पुरुष ने न प्रिक्षाप्रदालोचना थी जो आज तक किसी ने न की थी उसे अपने जीवन में अप्यश सुनने का अफसर प्राप्त हुआ. वो ही तो जानता था कि मेरा शासन आदर्श नहीं है, लेकिन उसने कभी यह कलतना न की थी कि प्रजा की विपती इतनी असत्य हो गई है. न आखों से देखता है, न कानों से सुनता है. अगर देखता है तो उसी औरत की आखे से सुनता है तो उसी औरत की कानों से अब ये मुसीबत नहीं सही जाती. या तो तू उस जालिम को जहनुम पहुंचा दे, या हम वेकसों को दुनिया से उठा ले. इरान उसके जोन से त जी गिरपडी हूँ। टैन एक सप्ताह तक नादिर दरबार में न आया, न किसी कर्मचारी को अपने पास हाने की आग्यादी। दिन के दिन अंदर पड़ा सोचा करता की क्या करूं। नाम मात्र को कुछ खा लेता। लैला बार-बार उसके पास जाती और कभी उसका सिर अप शिन समस्या थी। उस ख्रिदय में भीशन द्वंद्वर रहाता और वह कुद निश्चे न कर सकता था। यश प्यारा था, पर लैला उससे भी प्यारी थी वह बदनाम होकर जिन्दा रह सकता था। लैला उसके रोम-रोम में व्याप्त थी। अंत को उसने निश्चे कर लि दूसरे के पहलू में बैठे हुई स्वर्ग के सुक भोगेगे। हमारा प्रेम अनंद काल तक आकाश में तारे की भाती चमकेगा। नादिर प्रसन होकर उठा। उसका मुख मंदल विजय की लालिमा से रंजित हो रहा था। आखों में शौर्य टक्का परता था। वह लैल लेकिन लैला की आरामगाह के द्वार बंध थे और उसका उफ जो द्वार पर नित्य एक खूटी से लटका रहता था। गायब था। नादिर का कलेजा संसा हो गया। द्वार बदम रहने का आशे तो ये हो सकता है कि लैला बाग में होगी। लेकिन उफ कहां गया। रही थी, वजू का पानी रखा हुआ था। नादिर के पावत हराने लगे। क्या लैला रात को भी नहीं सोती। कमरे की एक-एक बस्तो में लैला की याद थी, उसकी तस्वीर थी जोती ही नेत। नादिर का दिल भर आया। उसकी हिम्मत न पड़ी कि किसी से कुछ पूछे प्रदय इतना कातर हो गया कि हतबुद्धी की भाती फर्ष पर बैठ कर बिलख बिलख कर रोने लगा। जब जरा आसु थमे तब उसने विस्तर को सूगा की शायद लैला किस पर्ष की कुछ गंधा है। लेकिन खस और गुलाब की महक का सिवा और कोई सुगंध न थी। सा वह नादिर की किस्मत का फैसला था। नादिर के मुह से निकला हाय लैला और वह मुर्चित होकर जमीन पर गिर पड़ा। लैला ने पुर्जे में लिखा था मेरे प्यारे नादिर तुम्हारी लैला तुमसे जुदा होती है। हमेशा के लिए मेरी तलाश मत करना तुम मेर मैं तुम्हारी मुहबबत की लोडी थी, तुम्हारी बादशाहत की भूखी नहीं। आज एक हफ़ते से देख रही हूँ तुम्हारी निगाह फिरी हुई है। तुम मुझसे नहीं बोलते, मेरी तरफ आख उठाकर नहीं देखते। मुझे से बेजार रहते हो, मैं किन-किन मानों से तुम्हारे पास जाती हूँ और कितनी मायूस होकर लोती हूँ इसका तुम अंदाज नहीं कर सकते। मैंने इस सजा के लायक कोई काम नहीं किया। मैंने जो कुछ है, तुम्हारी भलाई के ख्याल से, एक हफ़ता मुझे रोते गुजर गया। मुझे मालूम हो रह है कि अब मैं तुम्हारी नजरों से गिर गई, तुम्हारे दिल से निकाल दी गई। आह, ये पाँच साल हमेशा याद रहेगे, हमेशा तरपाते रहेंगे। यही डफ लेकर आई थी, वही लेकर जाती हूँ पाँच साल मुझे उठा कर जिंदगी भर के लिए हसरत का दा लिए जाती हूँ। लेला मुहबबत की लोडी थी, जब मुहबबत न रही तब लेला क्यों कर रहती। रूक सत।